नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी चीजों के बारे में बताऊंगा दोस्तों जो आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर देंगी। क्या आपके शरीर की कोई नस दबी हुई है और उस दबी हुई नस के कारण आपको दर्द रहता है, या आपके शरीर के अंदर नसों की कमजोरी है, उस नसों की कमजोरी के कारण आपको स्ट्रेस, थकान रहती है, या पूरे शरीर में दर्द रहता है, या नसों में गैस होने की समस्या है, या दोस्तों आपकी नसों में खिंचाव आ गया है जिससे कि आपको दर्द की समस्या है, या आपके शरीर में अन्य कोई समस्या है, तो दोस्तों आप इन तीन चीजों को खाना शुरू कर दें और आपको पहले ही दिन से, पहली ही खुराक से इसका असर दिखाई देगा और दोस्तों आपकी यह सभी समस्याएं बिल्कुल दूर हो जाएंगी। दोस्तों वैसे मैं आपको बता दूं कि चाहे मैं बताऊं या कोई भी बताए, आप ये मत करना कि मैंने बोल दिया और आप इन तीन चीजों को पूरे महीने भर खाते रहें, दो महीने खाते रहें, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि उससे आपको कोई भी फायदा नहीं होगा, ये स्पष्ट बात है। फिर आप मत बोलना कि हमें कोई फायदा नहीं हुआ। दोस्तों किसी भी चीज को, चाहे आप मेरी वीडियो देखें या किसी की भी वीडियो देखें या आपको कोई भी बताए, किसी भी चीज को आपको लगातार सेवन नहीं करना चाहिए। मैक्सिमम एक से दो वीक तक आप सेवन करें, उसके बाद उसमें एक वीक का गैप जरूर दें, तब ही वो चीज या वो नुस्खा आपके लिए काम करता है। और यदि आप लगातार तीन महीने चार महीने खाते जा रहे हैं, बस खाते जा रहे हैं, तो दोस्तों उसका आपके शरीर पर कोई असर नहीं होगा। वो बस आपने खाया और आपकी लैटरिन के द्वारा बाहर जाएगा, असर कुछ नहीं आएगा शरीर पर। तो इसलिए आप इन बातों का विशेष ध्यान रखें जब भी कोई नुस्खा या कोई हेल्थ के लिए अच्छी चीज खाएं। आज की इस वीडियो में हम जिस पहली चीज के बारे में बात कर रहे हैं वह है दोस्तों kaddu ke beej. और दोस्तों कद्दू के बीजों के फायदे कौन नहीं जानता। दोस्तों कद्दू के बीज हमारी सेहत के लिए एक वरदान की तरह काम करते हैं। दोस्तों वैसे तो कद्दू को खाना तो कोई पसंद नहीं करना, पर इसके बीज हैं बेहद चमत्कारी, जो दोस्तों आपके दिल को मजबूत बनाते हैं, आपको dil ki bimariyon से बचाते हैं, क्योंकि इसके एक चौथाई कप में हमारे दिन भर की मैग्नीशियम की कमी पूरी हो जाती है। और यदि मैग्नीशियम हमें प्रॉपर मिलेगा तो हमारा ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा, दिल हमारा मजबूत रहेगा, दिल को heart attack और heart blockage आने की समस्या बहुत कम हो। दोस्तों यदि आप कद्दू के बीजों का सेवन करते हैं तो इससे आपका इम्यून पावर, इम्यून सिस्टम मजबूत होता है, जिससे आप वायरल सर्दी, खांसी, जुकाम जैसे संक्रमणों से बचे रहते हैं। और इसके अलावा कद्दू के बीज आपको डिप्रेशन से भी बचा कर रखते हैं। दोस्तों मधुमेह का खतरा, यानी यदि आपके परिवार में पहले से किसी को डायबिटीज की बीमारी है तब आपको कद्दू के बीजों को अपनी लाइफ में शामिल कर ही लेना चाहिए, क्योंकि यदि आपके परिवार में पहले से किसी को डायबिटीज की बीमारी है तो आपको भी होने के चांसेस बहुत अधिक हैं। और दोस्तों शोधकर्ता ये बात कहते हैं कि कद्दू के बीज इंसुलिन की मात्रा को संतुलित करने का काम करते हैं। ऐसे में ये मधुमेह रोगियों के लिए बहुत अधिक फायदेमंद है। और यदि आपके परिवार में पहले से डायबिटीज है तब आपको इनका सेवन जरूर करना चाहिए। दोस्तों यदि आपको anidra की समस्या है या आपको स्ट्रेस रहता है, तब भी दोस्तों आपको कद्दू के बीजों का सेवन करना चाहिए, क्योंकि ये anidra को दूर करेंगे और आपको अच्छी नींद लाने में मदद करेंगे। दोस्तों आपके तनाव को भी दूर करने में आपकी मदद करेंगे। और जो दोस्तों इसमें दूसरी चमत्कारी चीज है वह है दोस्तों अलसी। और दोस्तों अलसी के बीज ओमेगा थ्री फैटी एसिड से भरपूर होते हैं, जो आपके दिल के लिए एक वरदान की तरह काम करते हैं और डायबिटीज के रोगियों के लिए भी ये बहुत अधिक फायदेमंद है, क्योंकि अलसी में ओमेगा फैटी एसिड और फाइबर की मात्रा भरपूर होती है, जो डायबिटीज को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं, आपके हार्ट को हेल्दी रखते हैं। दोस्तों आपके शरीर में cholesterol लेवल को सही करते हैं, क्योंकि अलसी में ओमेगा एसिड पाए जाते हैं जो आपके cholesterol लेवल को सही करने में आपकी मदद करते हैं। दोस्तों अलसी के बीज आपके पाचन के लिए भी बेहतर होते हैं, ये आपके पाचन तंत्र को मजबूत बनाते हैं और आपको पेट के रोगों से छुटकारा दिलाते हैं। कब्ज, गैस और acidity की समस्या आपको कभी नहीं होती। दोस्तों अलसी के बीज में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट और फाइटोकेमिकल्स बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करते हैं, जिससे कि आपकी त्वचा पर पड़ने वाली झुर्रियों से आपको निजात मिलती है, यानी आप लंबे समय तक अपने चेहरे को सुंदर बनाए रख सकते हैं। यदि आप अपने मोटापे को कम करना चाहते हैं तब भी अलसी के बीज आपके वजन को कंट्रोल करने में आपकी मदद करते हैं, क्योंकि ये आपके मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करते हैं, जिससे कि आपको इन मोटापे की समस्या से या इससे होने वाली बीमारियों से छुटकारा मिलता है। दोस्तों यदि आपके शरीर में आपको कहीं भी दर्द रहता है, अर्थराइटिस का दर्द है या जोड़ों का, घुटनों का, यानी कि किसी भी प्रकार का दर्द है, तब भी दोस्तों अलसी के बीज बहुत अधिक कारगर हैं, क्योंकि ये आपकी हड्डियों को मजबूत बनाते हैं, हड्डियों की कैल्शियम की कमी को दूर करते हैं और आपको इन दर्द से छुटकारा दिलाते हैं। और जो तीसरी इसमें चीज है वह है दोस्तों बादाम। और दोस्तों बादाम कौन नहीं जानता badam khane ke fayde, तभी तो हमारी माँ हमें बचपन से ही बादाम का सेवन कराती आई है कि दो बादाम तो खा लो यदि बीमारियों से बचना है। दोस्तों बादाम में फाइबर, कार्बोहाइड्रेट, अनसैचुरेटेड फैट मौजूद होते हैं, जो न केवल टाइप टू डायबिटीज के जोखिम को कम करते हैं बल्कि आपके दिमाग को भी तेज करते हैं, आपको दिल की बीमारियों से बचाते हैं, आपकी हड्डियों को मजबूत करते हैं, आपके शरीर को शक्तिशाली बनाने का काम करते हैं, आपकी पाचन क्रिया में सुधार करते हैं। तो देखा दोस्तों ये तीनों चीजें कितनी चमत्कारी हैं और कितने सारे रोगों से आपके शरीर को बचाने का काम करती हैं। तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि आपने इन तीनों चीजों को खाना कैसे है। दोस्तों इसके दो तरीके हैं। पहला तरीका तो ये है कि एक वीक आप एक मुट्ठी कद्दू के बीज खाएं, अगले वीक में एक मुट्ठी आप अलसी के बीज खाएं और उससे अगले वीक में आप बादाम खाएं, या इन दोनों में से दो चीजों को आप एक साथ खा सकते हैं। जैसे कद्दू के बीजों के साथ आप दो से चार बादाम खाएं, अलसी के बीजों के साथ में दो से चार बादाम खाएं। एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका हो गया कि आप एक मुट्ठी कद्दू के बीज लें, एक मुट्ठी आप अलसी के बीज लें और चार से पांच बादाम लें और इनको पीस कर इनका पाउडर बना लें और उसके बाद एक गिलास दूध में इसके पाउडर का एक चम्मच डालकर उसका सेवन करें। और यदि आपको डायबिटीज नहीं है तब आप इसमें अपने स्वाद के लिए शहद, गुड़ मिला सकते हैं। चीनी का प्रयोग आपको नहीं करना है। आप गुड़ का सेवन करेंगे तो उससे आपको और भी अधिक फायदे मिलेंगे। तो आप इस तरीके से इसका सेवन कर सकते हैं, लेकिन आपने सेवन जरूर करना है। और जैसे कि मैंने पहले बताया, लगातार सेवन नहीं करना है। एक से दो वीक आप सेवन करें, उसके बाद एक से दो वीक का गैप दें, उसके बाद फिर सेवन करें। और फिर देखिए दोस्तों, आपके शरीर की इम्यून पावर बढ़ जाएगी, आपके शरीर की कमजोरी और थकान की समस्या दूर हो जाएगी, नसों की कमजोरी दूर हो जाएगी, दबी हुई नस की समस्या दूर हो जाएगी, नसों में खिंचाव के कारण जो आपको दर्द होता है वो भी दूर हो जाएगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज से ही इस नुस्खे का प्रयोग शुरू कर दें और अपने शरीर को बिल्कुल निरोगी बना दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।